Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So practice class number two start करने जा रहे हैं for tenth JEE NEET and NDA के लिए, जेई एनडीए एंड सीयूईटी के लिए। Practice class based on exemplar problem यहाँ पर करने जा रहे हैं। फुल सोल्यूशन चल रहा है continuity एंड differentiability ओके जो आपके एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर फाइव है, इसकी ये प्रैक्टिस क्लास नंबर टू यहाँ पे हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं। इसके पहले प्रैक्टिस क्लास नंबर वन में मैंने आपको continuity बढ़ाई बताई थी बहुत ज़्यादा। अब मैं आपको जो यहाँ पर differentiability के कुछ क्वालिटी क्वेश्चन करवाऊंगा। ओके तो हमारा जो टॉपिक आज का वो क्या है, differentiability. ओके दोस्तों, तो चलिए differentiability के क्वेश्चंस देखते हैं। <coughs> Differentiability का ज्ञान होने के पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि अगर किसी क्वेश्चन के differentiability आपको किसी पॉइंट पर देखनी है तो उसके लिए दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले एक तो राइट हैंड डेरिवेटिव और दूसरा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। ओके, ये देखिए, ये है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। ओके, ये क्या है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, और ये जो दूसरा है ये है क्या, ये है राइट हैंड डेरिवेटिव। तो एक है आपका लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और एक है आपका राइट हैंड डेरिवेटिव। ओके, तो ये देखिए, अगर कोई पॉइंट आपके पास में ए है, एक्चुअली इसको यहाँ सी नहीं लिखना चाहिए, शायद यहाँ पे ए लिखना चाहिए। तो किसी पॉइंट ए पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना होता है, f of a minus h minus f a upon minus h, और right hand derivative f right hand f dash a this is equal to limit h tends to zero f of a plus h minus f a upon h. तो ये है किसी पॉइंट ए पर यहाँ पर differentiability इन दोनों चीज़ों से चेक की जाती है। आपको चेक करना पड़ता है कि राइट हैंड डेरिवेटिव जिसको हम आर एफ डैश ए बोलते हैं, ओके, और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जिसको हम एल एफ डैश ए बोलते हैं। इसको कहीं कहीं पर आप f dash a plus h भी बोला जाता है और इसको जो होता है f dash a minus h भी बोला जाता है। तो दोनों चीज़ें आप निकालते हैं और चेक करते हैं कि क्या दोनों इक्वल हैं। अगर दोनों इक्वल है इसका मतलब आपका जो फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल है। चलिए तो देखिए अगला क्वेश्चन, जैसे यार अपने पास में एफ एक्स इक्वल टू इतना दिया हुआ है, क्या कह रहा है, टू पर चेक करना है। तो मतलब हमारे पास दो सिचुएशन बनेगी, एक टू माइनस एच यानी कि लेफ्ट पे टू माइनस एच पर, और एक सिचुएशन बनेगी कहाँ पर, टू प्लस एच पर। ओके, टू माइनस एच और टू प्लस एच पर ये फंक्शन दिया है, कोई बात नहीं, फंक्शन को दिए रहने दो। तो सबसे पहले देखिए आपके पास ए पॉइंट कितना आ चुका है, टू आ चुका है, और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला लगाने के लिए तैयार हो जाइए। एल एफ डैश ए का फॉर्मूला अपन ने क्या पढ़ा है, अपन ने फॉर्मूला पढ़ा है f a plus a a sorry L f dash a का left hand derivative this equal to f of a minus h minus of f a upon कितना, माइनस का एच। तो यही फार्मूला हमने लगा दिया, f of two minus h minus f two upon minus h. तो f of two minus h, देखिए दो से कम के लिए ये फंक्शन अप्लाई होगा, तो टू माइनस एच ब्रैक और मॉडुलस फंक्शन, मॉडुलस नहीं है, ग्रेटेस्ट इंटीजर है, two minus h. And देन इसके बाद क्या है एफ ए, ए मतलब इक्वल, इक्वल करने पर, तो इक्वल यहाँ पे आ रहा है एफ ए, तो इक्वल का साइन ये प्रोवाइड कर रहा है एक्चुअली, है ना। देखिए यहाँ पर इक्वल का साइन कौन प्रोवाइड कर रहा है, ये प्रोवाइड कर रहा है, तो इसलिए ये वाला फंक्शन अप्लाई होगा। तो आप अप्लाई करेंगे फंक्शन तो कितना हो जाएगा, देखिए f of two minus h, two minus h greatest integer two minus h और minus two minus one into two और माइनस एच कर दिया, इसको सॉल्व कर दीजिए तो टू माइनस एच। अब देखिए greatest integer two minus h, two minus h मतलब टू से थोड़ा सा कम, तो टू से थोड़ा सा कम कहाँ पर टूटेगा, वन पर टूटेगा, तो ये वन पर टूट गया है। ग्रेटेस्ट इंटीजर आप जानते होंगे टू से थोड़ा सा कम कितना होता है, वन पॉइंट नाइन नाइन मान लो, तो कितने पे टूटता है, वन पे टूटता है, हमेशा अपने से पीछे वाले इंटीजर पे टूटेगा, तो वन पे टूट गया, माइनस का कितना हो गया, two minus one into two यानी कि टू हो गया, माइनस एच सॉल्व करके टू से टू कैंसिल हो गया और माइनस एच अपॉन एच कितना आ गया, वन आ गया। मतलब इसकी जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जिसको मैं बोलता हूँ एफ डैश, हालाँकि टू पर निकाला है तो two minus h equal to कितना आ चुका है, वन आ चुका है। अब देखिए टू पर राइट हैंड डेरिवेटिव यानी कि f dash two plus h, या इसको आर एफ डैश टू भी बोला जा सकता है, निकालते हैं हम f dash two plus h, तो टू प्लस एच यानी टू के आगे का फंक्शन, तो टू से बड़े के लिए ये है, तो two plus h minus one और फिर यहाँ पे कितना हो जाएगा टू प्लस एच एक्स की जगह, और छोटे के लिए देखिए एक्स ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है, तो टू प्लस एच के लिए अपने पास में क्या आ रहा है, देखिए टू प्लस एच के लिए अभी तो फिलहाल अपने किसके लिए लगाया है, f of two plus h minus f two लगाना, ओके सॉरी एफ टू, तो एफ ऑफ टू कौन सा फंक्शन देगा, टू पर इक्वल यही दे रहा है एक्स माइनस वन, तो two minus one into two upon h, solve कर दिया देखिए इसको h square upon three h, एक एच कैंसिल हो जाएगा, ओके, और ऊपर कॉमन कैंसिल होकर के कितना बच गया, जीरो प्लस थ्री थ्री। तो क्लियरली दिख रहा है कि राइट हैंड डेरिवेटिव जो है यानी कि f dash two plus h यहाँ पे कितना आ चुका है, यहाँ पे हमारे पास f dash two plus h जो है वो कितना आ चुका है, थ्री आ चुका है। तो मैं बोल रहा था क्लियरली दिख रहा है कि right hand derivative left hand derivative के इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये जो फंक्शन है ये डिफरेंशिएबल नहीं होगा। चलिए, तो अच्छा क्वेश्चन था ये, इस तरीके का क्वेश्चन मैं रिकमेंड करता हूँ कि सीबीएसई एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, आप लोग को इसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। चलिए अगला देखते हैं। हम्म, ये देखिए x इक्वल टू जीरो पर हमको कंटिन्यू differentiability चेक करनी है, ओके, इसमें हमको continuity नहीं चेक करनी, differentiability चेक करनी है। X is not equal to zero मतलब इसी में x ग्रेटर देन जीरो और x लेसर देन जीरो दोनों ही पार्टी इसी में आ जाएंगी, ओके। और हमको क्या निकालना है, हमको निकालना है राइट हैंड डेरिवेटिव यानी f dash zero plus h और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव यानी f dash zero minus h. फॉर्मूले मैंने बताई दिए आपको। चलिए तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला हम सॉल्व करते हैं, ये देखिए फॉर्मूला है। तो left hand derivative this is equals to limit x tends to zero minus, okay, f x minus F x minus f zero upon x minus zero, ठीक है ना। तो ये तो सिंपल फार्मूला लगा दिया है डेरिवेटिव का, क्योंकि जो फार्मूला होता है d by d x this is equals to okay f x minus f a upon x minus a. ये फार्मूला कहाँ के लिए होता है, एक्स इक्वल टू ए पर डिफरेंशिएशन का। तो मैं कहूँगा आप ये ना लगाइए, आपको जो मैं अभी मैंने बताया था आप वो लगाइए डायरेक्टली फार्मूला। इसको लगाने से कोई ज़्यादा कुछ खास नहीं है, सीधे यहाँ से अपना क्वेश्चन शुरू हो रहा है। ये लाइन देख करके आप कंफ्यूज और हो जाओगे। तो मिल कुल मिला के आपको क्या निकालना है, एल एफ डैश है ना, किस पर, ए पर निकालना है। ए फिलहाल जीरो है, तो क्या होता है formula, f of zero minus h minus f of a, फिलहाल यहाँ ए माइनस एच अपॉन कितना होता है, एम माइनस का एच हुआ करता है। तो बस आपको यही इस चीज़ को याद रखना है। तो f of a minus h कितना हो जाएगा, देखो आप जानते हो f of a minus h मतलब कि ए की जगह कौन खेल रहा है, जीरो खेल रहा है, तो x square sine a by x है, तो जीरो माइनस एच का square sine sine one upon zero minus h, okay, और नीचे कितना आ जाएगा, माइनस एच आता है, ओके, नीचे कितना आता है, माइनस एच, ये हुआ करता है, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे देखिए सॉल्व कीजिए तो कितना आ जाएगा, देखिए h square minus sine one by h, तो यहाँ से एक एच से एक एच कैंसिल हो जाएगा, आपके पास एच बचेगा, ठीक है ना, आपके पास क्या बचेगा, एच बचेगा। तो ये ऊपर एच बच गया क्योंकि एक एच से एक एच कैंसिल हो गया। अब देखिए एच की वैल्यू तो जीरो है और ये फाइनाइट होगा कोई ना कोई, तो zero multiply by finite value equal to कितना आ गया, जीरो आ गया, कितना आ गया, जीरो आ गया। चलिए अगला देखते हैं, अगला फिर से हम राइट हैंड डेरिवेटिव निकालते हैं। तो ये जो फार्मूला लिखा हुआ है ना, ये बेवजह इसको कंफ्यूज हो रहे बच्चे यहाँ पे, इसको इस फार्मूले को यहाँ लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यार हम लोग तो उससे सॉल्व कर रहे हैं ना एच वाले से। तो यहाँ पर ये तो ये तो बेसिक डिफरेंशिएशन का फार्मूला हो गया, ये तो डेरिवेटिव का फार्मूला हो गया। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि जैसे d by D x आप करते हो तो इसका डेरिवेटिव का फार्मूला होता है कि limit x tends to zero, limit x tends to zero, f x minus f a upon x minus a, ठीक है ना। तो ये तो डेरिवेटिव का बेसिक फार्मूला हुआ करता है, कोई sorry sorry limit x tends to zero f x tends to a, यहाँ पे हाँ ठीक है अब सही है। तो limit x tends to a, यहाँ पे भी लिखना मैं भूल गया था, limit x tends to a, ये क्या होता है, ये d by d x at x equal to a होता है। तो ये डिफरेंशिएशन का बेसिक फार्मूला, इसको यहाँ पे लगाना ही नहीं है, I don't know यहाँ पे क्यों दे दिया मैंने, तो इससे कंफ्यूज हो रहे हैं बच्चे। मेनली तो आपको जो फार्मूला लगाना है मैं बता देता हूँ वो क्या है, एफ डैश आपको निकालना है ए प्लस एच पर डेरिवेटिव, राइट हैंड डेरिवेटिव इसको बोलते हैं। तो आपको मेन फार्मूला जो लगाना है limit h tends to zero f of a plus h minus f of a, okay, upon कितना एच, ये होता है।
तो ये कुल मिला के यहाँ पे एक ही जगह कौन खेल रहा है, जीरो, तो जीरो प्लस एच का हो जाएगा जीरो प्लस एच का square minus y one upon zero plus h और माइनस एफ ए यानी कि जीरो पर वैल्यू कितनी दे रखी है, तो फंक्शन ने जीरो पर वैल्यू जीरो ही दे रखी है, तो वो माइनस करने से कोई फ़र्क नहीं आया, तो इसमें लिखा नहीं है। ये देखिए जीरो पर वैल्यू जीरो है, ओके, और तो इसको सॉल्व करो तो h square sine A by h आ जाएगा, फिर से zero multiply by sine A by h, तो ये oscillating number between minus one two plus one, तो आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये जो फंक्शन है डिफरेंशिएबल है। तो एक चीज़ समझ में आ रहा है कि हमारे पास जो है x sine one by x, x square sine one by x, okay, अच्छा फंक्शन है, डायरेक्टली भी आप इसको मेमोराइज कर सकते हो कि ये जो होता है एक्स इक्वल टू जीरो पर, ओके, क्या होता है, ये डिफरेंशिएबल होता है। क्या होता है, डिफरेंशिएबल। continuity तो मैंने शायद पहले ही प्रूव करा दी, हाँ कंटिन्यूअस भी होता है और साथ ही साथ क्या होता है, डिफरेंशिएबल भी होता है, ओके। तो ये एक गुड क्वेश्चन है, ओके, और मैं ऐसे थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है इसलिए मैं बोलूँगा ये सीबीएसई के लिए परफेक्ट रहेगा, ओके। और चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty two, if f x equal to this at x equal to two, कह रहा है कि एफ एक्स जो है one plus x if x is less than two and दूसरा ही है, तो कह रहा है differentiability चेक करनी। तो भाई दो ही चीज़ बनेगी, एक f dash two plus h बनेगा दो के आगे और एक f dash two minus h. तो बड़ा बेसिक टाइप का क्वेश्चन मेरे को समझ में आ रहा है। ये लाइन फिर से इसने बेवजह परेशान करने को दे दी है, आपको ये लाइन देखना ही नहीं है, है ना, ये आपको देखना ही नहीं है, आपको तो अपना मेथड लगाना है, आपको अपना मेथड लगाना है। देखिए f dash two plus h है तो क्या बोलते हैं अपन, limit h tends to zero, limit h tends to zero f of two plus h minus f of two upon h, बस ये आपको लगाना है ये फॉर्मूला, ओके। तो राइट हैंड में देखिए f of two plus h यानी कि टू से बड़े होने पर, टू से बड़े होने पर क्या फंक्शन लगेगा, ये five minus two plus h. तो देखिए five minus two plus h और एफ टू किससे निकल आएगा, इक्वल से आ जाएगा, वन प्लस टू थ्री हो गया, अपॉन सॉल्व कर लिया, कितना आ गया देखिए सॉल्व करने पर आ गया माइनस वन, ये आ गया minus one right hand derivative है। अब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात करी जाए तो left hand derivative two minus h equal to मैं याद करा देता हूँ आपको, limit h tends to zero, okay, f of two minus h minus f two upon minus h, ठीक है ना। तो f of two minus h यानी दो से कम, तो दो से कम के लिए ये फंक्शन है ना, तो क्या है, क्या दो से कम के लिए फंक्शन क्या है, वन प्लस एक्स, तो ये हो जाएगा one plus two minus h, x की जगह टू माइनस एच और माइनस का कितना हो गया, थ्री हो गया, है ना, क्योंकि एफ ऑफ टू की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री हो जाएगी। इसको सॉल्व कर दीजिए, देखिए कितना हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, माइनस एच अपॉन एच हो गया, है ना। तो वैल्यू कितनी आ गई इसकी, वन आ गई, इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही, वन आ रही। देखिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव इक्वल नहीं है, इसका मतलब जो गिवन फंक्शन है वो एक्स इक्वल टू टू पर कंटिन्यूअस नहीं है।
नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, show that the f x equal to mod x minus five is continuous but not differentiable at x equal to five. कह रहा है कि शो करो कि कंटिन्यूअस तो है, तो बस आपके लिए पहले क्या करना, फंक्शन को जो है ब्रेक कर लो। फंक्शन को आपने ब्रेक कर लिया दो पार्ट में। अब एक्स इक्वल टू फाइव पर आपने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाली तो एक्स की जगह फाइव माइनस एच रख दिया, ये भी जीरो आ गया। फिर एक्स की जगह फाइव प्लस एच रख दिया, ये भी जीरो आ गया। तो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड डेरिवेटिव और फंक्शन की वैल्यू एफ फाइव की तीनों इक्वल है। देखिए फंक्शन की एफ फाइव पर वैल्यू भी कितनी दी गई है, इससे निकलेगी जीरो आ जाएगी। तो मतलब ये जो फंक्शन है ये डिफरेंशिएबल सॉरी कंटिन्यूअस तो है। अब बात करते हैं, कंटिन्यूअस तो हो चुका है, अब बात करते हैं इसके differentiability की। ओके, differentiability की तो differentiability में फार्मूला लगा दिया गया। देखिए limit x tends to five minus, तो यहाँ पर एक्चुअली इन लोगों ने डायरेक्ट डिफरेंशिएशन का फार्मूला लगाया, फिर से वही वही चीज़ें बार बार आ रही है। मैं आपको फिर से सलाह दूंगा कि आप लोग अगर नए हैं तो ये इस अप्रोच में मत जाइए आप, ठीक ना। आपको जो मैंने बताया है कि एफ डैश ए क्या लग रहा है, लेफ्ट लग रहा है, ए माइनस एच, तो आपको फार्मूला क्या लगाना है, आपको फार्मूला लगाना है limit h tends to zero f of a minus h minus f of a upon कितना एच। तो यहाँ पे देखिए ए माइनस एच आप पुट करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे आ जाएगा minus of minus of x minus five आ जाएगा। ओके, और माइनस ए माइनस एच, तो ए माइनस एच मतलब क्या था अपने पास में, यहाँ पे ए माइनस एच मतलब जो था, यहाँ पे फंक्शन क्या है, एक बार एक मिनट देखो, पाँच से कम के लिए minus of x minus five, यानी कि है ना आपको यहाँ पे पुट करना है एक्स की जगह क्या पुट करना है, ये सब एक्स की जगह आपको पुट करना है ए माइनस फाइव माइनस एच पुट करना है। तो मैं पुट कर देता हूँ यहाँ पे, देखिए तो यहाँ पे ही मैं पुट करूँगा, तो limit h tends to zero और यहाँ माइनस एच होता है, ए की जगह फ़िलहाल फाइव है। तो जो हमारे पास फंक्शन है वो कितना आ रहा है, लेफ्ट के लिए जो फंक्शन बन रहा है वो हमारे लिए बन रहा है, लेफ्ट के लिए फंक्शन बन रहा है minus of x minus five, तो माइनस ऑफ एक्स की जगह क्या फाइव माइनस एच और माइनस का कितना five, minus f of five कितना है, जीरो है मेरे ख्याल से ना, f of a, f of a यानी कि एफ ऑफ फाइव, तो five minus five equal to zero upon minus h, ठीक है ना, अपॉन में कितना आ गया माइनस का एच। चलो सॉल्व कर लो, देखो फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, माइनस माइनस प्लस एच हो गया, अपॉन में माइनस वन, मतलब कुल मिला के लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कितना आ गया माइनस वन। देखो इधर भी माइनस वन दिया हुआ है। अब राइट हैंड डेरिवेटिव कितना आएगा, प्लस वन आएगा, उसी मेथड से जो मैंने ऊपर बताया है। तो देखिए दोनों डेरिवेटिव इक्वल नहीं है, इसका मतलब left hand derivative is not equal to right hand derivative, तो ये फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। Okay, so this is done, ये भी हो गया हमारा। ओके, ये भी सीबीएसई एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही परफेक्ट क्वेश्चन है। ओके, आई बिलीव आप लोग करेंगे इसको। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर क्या कह रहा है।
ठीक है ना। 24 क्वेश्चन थोड़ा देखने में लग रहा है कि बड़ा सा है, कोई नया कंसेप्ट इन्वॉल्व होगा, I don't think, अभी तो मैंने देखा नहीं है। आइए करते हैं। फिर इसके बाद देखिए डिफरेंशिएशन शुरू हो रहा है, तो डिफरेंशिएशन की दुनिया में चलेंगे। तो पहले तो इस क्वेश्चन को कर लें। कह रहा है a function f, f function f defined from R to R real number to real number satisfies the equation f of x plus y equal to f x into f y where x comma y belong to R and f x is not equal to zero. ठीक है, suppose that the function is differentiable at x equal to zero and f zero equal to f dash zero equal to two, then prove that the f dash x equal to two times of f x. तो प्रूव करना है हमको कि जो एफ डैश एक्स है वो two times of f x के इक्वल होगा। देखो जी, सबसे पहली चीज़ यहाँ पे प्रॉपर्टी क्या लग रही है, सबसे पहली प्रॉपर्टी लग रही है f of x plus y जो है f equal to f x into f y, f x into f y, ठीक है ना। और, और क्या दिया हुआ है बाकी सब चीज़ें। दूसरा f dash x is not equal to zero, f dash x is not equal to zero. और क्या हिंट दी गई है, और हिंट दी गई कि एक्स इक्वल टू जीरो पर जो एफ डैश जीरो की वैल्यू है वो कितनी दी गई है, टू दी गई है। एक्स इक्वल टू जीरो पर एफ डैश जीरो की वैल्यू जो है वो क्या दी गई है, टू दी गई है, ठीक है ना। ठीक है, एक्स इक्वल टू जीरो पर एफ डैश जीरो की वैल्यू टू दी गई है। और देखो ये चीज़ देखो आप एक चीज़ समझो, ये एफ एक्स प्लस वाई, हाँ ये चीज़ बहुत काम में आने वाली है। मतलब एक्स प्लस वाई हम तब लगा पाएँगे जब हम राइट हैंड लिमिट को अप्रोच करेंगे। ओके, तो मैं जो है, क्योंकि बात जीरो पे हो रही है एफ डैश की, तो मैं लेकर के चलता हूँ f dash zero plus h, यानी कि जीरो पर राइट हैंड डेरिवेटिव, लिमिट बोल गया गलती से, f dash right hand derivative f dash zero plus h लेके मैं चल रहा हूँ। तो आप लोग जानते हो, सॉरी यहाँ पे मेरे को, हाँ ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, f dash zero plus h, zero पर राइट हैंड डेरिवेटिव यही होता है ना, f dash zero plus h. तो क्या यूज़ करते हैं हम, हम यूज़ करते हैं f of zero plus h minus f zero upon में कितना एच, ये हम यूज किया करते हैं। Okay, f dash zero plus h equal to f of zero plus h minus f zero, ठीक है। अब देखो ये जो डेरिवेटिव है, ठीक है ना, ये जो डेरिवेटिव है f dash zero plus h, ये राइट हैंड डेरिवेटिव प्रोड्यूस कर रहा है। और यहाँ पे मैं कुछ लगाना भूल गया, यहाँ पे क्या लगता है limit h tends to zero भी लगता है ना, limit h tends to zero. अब देखिए क्या बात कही, कह रहा कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है। क्वेश्चन ने खुद कह रखा है कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है। देखो क्वेश्चन ने खुद कह रखा कि फंक्शन क्या है, डिफरेंशिएबल है। अब बच्चों आपको पता है कि अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो इसका मतलब फंक्शन अगर डिफरेंशिएबल होगा तो आपके पास जो है f dash a plus h यानी लेफ्ट राइट हैंड डेरिवेटिव और f dash a minus h की जो वैल्यू होती है वो इक्वल आती है। Okay, f dash a plus h और f dash a minus h की वैल्यू इक्वल आती है। और जीरो पर यहाँ डेरिवेटिव की वैल्यू कितनी दी गई, टू, तो मैं यहाँ पे रख सकता हूँ टू इक्वल टू, अब एफ जीरो प्लस एच तो आपको पता है, यहाँ तो लगा दो limit h tends to zero, अच्छी बात है, और ये आपका क्या लिखा है, f x plus y equal to f x into f y, तो मैं इसको लिख सकता हूँ f zero into f h minus f of zero, ऐसा कर दो, अपॉन में कितना एच, ठीक है ना। अब यहाँ से देखो हमको क्या चाहिए इन लोग को, देन प्रूव करना है एफ डैश एक्स में, ओके, मतलब एक्स को कहीं ना कहीं हमको लेके आना है। चलो ठीक है, अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ से हमें ये चीज़ आ चुकी है, अब वैल्यू पुट कर दो तो two equal to limit h tends to zero, two equal to limit h tends to zero, ठीक है ना, two equal to limit h tends to zero. F zero अपन ने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया, एफ जीरो अपन ने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया है। तो यहाँ पर कितना बन गया, यहाँ पर बन चुका है f h minus one, f h minus one, और अपॉन में कितना, अपॉन में जो है जा चुका है, अपॉन में जा चुका है एच, ये अपॉन में एच जा चुका है, ठीक है ना, f h minus one upon h, अच्छी बात है ये। अब एफ जीरो की वैल्यू आपको दी गई है क्या, एफ जीरो की वैल्यू देखिए क्या दी गई है, f zero f zero f zero ना, एफ जीरो की वैल्यू हमको नहीं दी गई है, ठीक है, हमको एफ जीरो की वैल्यू यहाँ पर नहीं दी गई, हमको एफ डैश जीरो की वैल्यू दी गई है। तो यहाँ पर आ करके अपनी बात को रोक दीजिए, ये देखिए यहाँ पर इन लोगों ने अपनी बात को आकर के रोक दिया है, ठीक है ना। अब हमें चलना पड़ेगा, हमको किसको देखना पड़ेगा, अब हमें एफ एक्स को देखना पड़ेगा, अब हमें एफ, एफ एक्स को देखना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन में जो है, क्वेश्चन में ये कहाँ की तरफ ले जा रहे हैं, हमें f dash x equal to two f x मांग रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चन में हमको जब टू एफ एक्स मांग रहे हैं तो हम चलते हैं एफ डैश एक्स की तरफ। अब एफ डैश एक्स का फॉर्मूला आप सब लोग जानते हो फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से, limit h tends to zero f of x plus h minus f x upon में कितना होता है बच्चों, ए एच, एच होता है ना, बहुत बढ़िया। तो मैं इसको लिख सकता हूँ limit h tends to zero f of x plus h को लिख सकता हूँ एफ एक्स इंटू कितना f h, f x into f h minus f x upon में कितना आ जाएगा, एच आ जाएगा। यहाँ से अगर आप एफ एक्स कॉमन ले लो, f dash x equal to limit h tends to zero तो चलेगा ही, अगर यहाँ से आप एफ एक्स कॉमन ले लेते हो तो ब्रैकेट में क्या बनता है, f of h minus one upon में कितना एच बनेगा, अपॉन में कितना बनेगा, एच बनेगा, ठीक ना। ये देखिए f of x minus one upon h, sorry f of h minus one upon x h, ठीक ना, f of h minus one upon h, ठीक है, बहुत बढ़िया है ये। अब ये देखिए आपकी इसका आगे क्या हो सकता है, ये एफ डैश एक्स है, ठीक है ना, ये एफ डैश एक्स है, और देखिए यहाँ पे थोड़ी सी कहीं ना कहीं कुछ गलती हो रही है। एक्चुअली यहाँ पे एफ एक्स कॉमन लेने के बाद F H minus one upon H put कर दिया गया, ठीक है ना, F H minus one upon H, चलो ये ठीक है। अब equal to two F x कर दिया गया, मतलब इतने एक्सप्रेशन की वैल्यू जो है क्या है, टू कर दी गई है। अब आप ध्यान से देखिए <clears throat> कि यहाँ पर जो है हमारे पास टू जो वैल्यू आई है वो limit h tends to zero F zero multiply by F H minus one की वैल्यू टू है। मतलब यहाँ पर एफ जीरो का तो नामो निशान नहीं है, मतलब कहीं ना कहीं एफ जीरो की वैल्यू क्वेश्चन को देना था और एफ जीरो की वैल्यू भी कितनी होनी थी, वन होनी थी, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा। अदरवाइज आप यदि यहाँ से एफ एच, यहाँ पे यदि आप वैल्यू पुट करेंगे इसकी F zero F zero F H minus one upon H है, तो यहाँ पे इस, इसकी वैल्यू यदि आप पुट करते हैं तो टू अपॉन एफ जीरो आएगा। मतलब यदि ये देखा जाए ना पुट करने के बाद तो टू अपॉन कितना आएगा, एफ जीरो आएगा। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ प्रॉब्लमेटिक है, इसको मैं आपको चेक करके at the last of the video में आपको बताता हूँ कि इसमें क्या सही होना है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, इसको हम लोग बाद में करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को। तब आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है two to the power cos square x है, तो कांस्टेंट की पावर फंक्शन है, तो इसको वैसे आप टी लेके करेंगे तो दिक्कत करेगी, आपको लॉग ले लीजिए, तो लॉग टू की पावर कॉस स्क्वायर एक्स, तो cos square x log two constant बन गया। अब बहुत आराम से ही सॉल्व हो जाएगा। लॉग टू को बाहर ले लीजिए और इसको कॉस एक्स का होल स्क्वायर बन जाएगा, टू कॉस एक्स और इसका माइनस साइन एक्स, तो ये साइन टू एक्स हो गया। और वाई को ऊपर ले आइए यहाँ पे, तो वाई लॉग टू यानी कि minus two cos square x log two और यहाँ पे कितना हो गया साइन टू एक्स, ये इसका आंसर बन जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन बन गया ये। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, एट की पावर एक्स अपॉन एक्स की पावर एट, तो क्या ले लेंगे इसमें, फिर से आप लॉग ले लीजिए, तो लॉग ए अपॉन बी है, तो log a minus log b, तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा x log eight minus eight log x. तो अब x log eight log eight तो कांस्टेंट है, एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन हो गया, माइनस एट बाई एक्स हो गया, और इधर वाई ले आइए, तो ये भी बहुत ही आराम से होने वाला क्वेश्चन। अब ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं जो बिल्कुल सिंपल है ना, ये सी यू ई टी लेवल के क्वेश्चन है, जो बहुत ही सिंपल टाइप के क्वेश्चन है। जैसे ये भी आपने ऊपर देखा, तो ये भी किस लेवल का क्वेश्चन है, सी यू ई टी लेवल का क्वेश्चन है। दिखेगा थोड़ा सा डिफिकल्ट बट होता बहुत ईजी है। अगला देखिए, log of x plus x square by a, इसको आपको सॉल्व करना है। हम्म, कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, तो d by d x of log of x plus x square by a आपने करा, इसको पूरे को टी ले लेंगे तो वन अपॉन दिस, और फिर इसके बाद इसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे। देखिए तो वन अपॉन दिस पहले चलता आ रहा है और एक्स का हो जाएगा one plus one upon two under root x square plus a square की पावर माइनस टू, और देखिए इसका कितना हो जाएगा अपने पास में टू एक्स हो जाएगा। ओके, अब इसके बाद मैं इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, one upon x plus x square by a plus a और वन प्लस, ओके देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, one x upon x square plus a, तो अब मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये चीज़ ऊपर चली जाएगी एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस एक्स बाहर आ जाएगा रूट के, और ये दोनों जो हैं ये क्या हो जाएंगे मल्टीप्लाई में। ओके, फिर देखिए इससे ये कैंसिल हो गया, कैंसिल, तो कितना बन गया one upon x square plus a बस बच गया। तो ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। चलिए लॉग लॉग फाइव, तो ये कंपोजिट फंक्शन है। ओके, कंपोजिशन कई बार हुआ है, तो बस आपको वही जिसको सिंपली टी लेके सॉल्व करना है। तो सबसे पहले एक लॉग के लिए देखिए होगा one upon log log x की पावर फाइव, फिर दूसरा लॉग होता है वो कितना हो जाएगा अपने पास, इसका इसका differentiation one upon log x की पावर फाइव, फिर फाइनली देखिए इसका कितना हो जाएगा लॉग एक्स की पावर फाइव है, तो लॉग एक्स की पावर फाइव का इसको जब आप टी ले लेंगे, लॉग एक्स की पावर फाइव जो है इसको सबसे पहले क्या लिख सकते हो आप, फाइव लॉग एक्स लिख दो, टी ही क्यों लेना, फाइव लॉग एक्स, और फाइव लॉग एक्स का कितना हो जाएगा वन अपॉन एक्स हो जाएगा। तो ये भी इजी क्वेश्चन है और सी यू ई टी में ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं और एन डी ए के लिए भी ये क्वेश्चन बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि थोड़ा सा ट्रिकी है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, sine root x plus cos root x का स्क्वायर, तो अलग अलग डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। साइन रूट एक्स में root x x power one by two है तो कॉस एक्स के पावर वन बाई टू, फिर इसका रूट एक्स हो जाएगा, और इसमें कितना है, इस, इसका होल स्क्वायर है, तो टू कॉस एक्स की पावर वन बाई टू और कॉस एक्स की पावर वन बाई टू का डिफरेंशिएशन कर दो। तो ये देखो कॉस एक्स की पावर वन बाई टू, फिर एक्स की पावर वन बाई टू का एन एक्स की पावर एन माइनस वन लगा दो, ये तो वैसे का वैसे आ गया, और फिर कॉस का हो जाएगा माइनस साइन और इतना, तो बस हो गया। इसके बाद कॉमन वॉमन लेकर के लिख दो, तो ये भी कोई ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, ईजी क्वेश्चन है। देन इसके बाद में देखिए ये क्या है, साइन एक्स की पावर, साइन की पावर एन है। ओके, तो आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो एन एक्स की पावर एन माइनस वन, पहले टी ले लेना अंदर वाले पूरे पार्ट को, साइन ऐसे को टी ले लेना। देखो देखो ये लिखा है मालूम, sine a x square plus b x plus कितना सी का होल पावर कितना एन है, तो अंदर वाले को आपको टी ले लेना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा। फिर इसके बाद इसको क्या करना है, कॉस में तोड़ देना है, और उसके बाद टू एक्स प्लस बी। तो मतलब केवल बड़ा क्वेश्चन है बट है बहुत ईजी क्वेश्चन, तो ये भी सी यू ई टी लेवल की सिंपल क्वेश्चन है, है कुछ नहीं क्वेश्चन में, कोई ऐसा कंसेप्ट नहीं लगा जो आपको आता नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Question number thirty one, cos tan under root x plus one, करो भाई इसको कैसे करोगे, देखो तो d by d x of cos tan है, कॉस का क्या होता है माइनस साइन होता है, फिर इसका टेन का हो जाएगा कितना sec square x plus one और इसका एक्स प्लस वन का, तो कुल मिला के इसको साइन कर ले, सॉल्व कर लीजिए, बहुत ही ईजी तरीके से आंसर आ रहा है, कुछ नया नहीं इसमें, तो ये भी इजी क्वेश्चन है सी यू ई टी लेवल का। अगला पार्ट देखिए, तीन फंक्शन है, एक दो तीन फंक्शन इसमें दिए, साइन एक्स स्क्वायर है, साइन स्क्वायर एक्स है, साइन एक्स का साइन स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो तीनों का अलग अलग डिफरेंशिएशन आपको करना है। तो देखिए पहला आ जाएगा कॉस एक्स स्क्वायर, फिर एक्स स्क्वायर का, इसका कितना टू साइन एक्स और साइन एक्स का, और साइन एक्स स्क्वायर तो पहले तो टू साइन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, फिर d by d x of sine x square, तो कॉस एक्स स्क्वायर के साथ में इसका टू एक्स हो गया, इसका तो two x two sine x है, साइन एक्स का कॉस एक्स हो गया, टू साइन एक्स स्क्वायर है, अब साइन एक्स स्क्वायर का कॉस एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, बस हो गया। इसको आप अच्छे से एडजस्ट करके लिख दो, ये भी क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
ठीक है ना? देखिए अगला क्वेश्चन है one sine inverse under root one upon under root x plus one. तो दो तरीके हैं, या तो इसको सब्सटीट्यूशन कर दो और दूसरा जो है क्या कर दो इसमें आपको इसको सिंपल आप टी लेकर के इसको टी लेकर के जो है सॉल्व कर दो। तो यहाँ पर सब्सटीट्यूशन तो किया नहीं है, यहाँ पर टी लेके सॉल्व किया गया। आइए देखते हैं हम भी लोग करते हैं। तो साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon one minus x square, तो one upon one minus x square और ये देखिए ये पूरा का पूरा क्या बन चुका होगा, टी बन चुका होगा। तो इसका भी यहाँ पे डी बाई डी एक्स किया अपन ने, इसको सॉल्व कर दिया और इसका हो जाएगा एक्स की power one minus one minus one x plus one की power minus one by two. फिर इसके बाद ये तो अपने आप सॉल्व हो रहा है, ये वाला पार्ट भी जो इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा और फाइनल आंसर आपका ये आ जाएगा। तो केवल प्रैक्टिस रिक्वायरमेंट हो रही है, बाकी कुछ भी नहीं है, कोई नया कंसेप्ट कोई नई चीज़ इन्वॉल्व नहीं हुई है। ये देखिए ये तो एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, y equal to sine x की पावर कॉस एक्स, तो लॉग लेना पड़ता है और लॉग लेने के बाद में इसको सॉल्व कर देना पड़ता है। तो ये तो एन सी ई आर टी का डेटो क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी इसमें, आप लोग कर लोगे। <clears throat> साइन की power m x into cos की पावर एन एक्स, ओके दो फंक्शन का डिफरेंशिएशन है तो फर्स्ट और सेकंड का रूल लगाइए और आराम आराम से करते जाइए। प्रैक्टिस बेस का क्वेश्चन है, प्रैक्टिस आराम से कीजिए, गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगला देखिए सीधा मल्टीप्लाई है तो लॉग लेना पड़ेगा, log a plus b plus c की स्ट्रक्चर बन जाएगी, है ना, और उसके बाद इसको सॉल्व कर दीजिए। एन सी ई आर टी टाइप का क्वेश्चन है, एक एक स्टेप आराम से देखते जाइए, मैच करिए और सॉल्व कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, कॉस इनवर्स है sine x plus cos x by root two. तो एक काम करो, इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो d by d x of one upon one plus x square वाला formula minus one upon one minus x square का फॉर्मूला लगा दीजिए, तो minus one upon sine x plus cos x by root two का होल स्क्वायर, ये भी हो चुका है। ओके, या ट्रिग्नोमेट्री से आप इसको सब्सटीट्यूट करके भी सिंप्लीफाई कर सकते हो, वो भी कर सकते हो। फिलहाल देखो इसको वन अपॉन रूट टू बाहर आ गया cos x minus sine x, इसको यहाँ पे टू रूट टू का स्क्वायर कुछ हुआ है, रूट टू का स्क्वायर टू हो जाएगा ना, फिर यहाँ फोर कैसे बन गया, तो यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पे फोर नहीं बनेगा, यहाँ पे यहाँ पे यदि जाएगा तो इसको वन ही रखो आप, ओके ये वन ही रहेगा, वो मिसप्रिंट हो गया गलती से, तो रूट टू का स्क्वायर टू हो गया। अब इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो तो ये एक स्ट्रक्चर बन जाएगी। ओके, फिर one minus sine two x की वैल्यू को आप ऐसे लिख सकते हो क्या, cos x cos x minus sine x का होल स्क्वायर, इसको ऐसे लिखा जा सकता है। तो ये अपने पास में one minus sine two x का रूट है, तो क्या बन जाएगा cos x minus sine x के होल स्क्वायर का रूट, तो cos x minus sine x, ये नीचे से ऊपर का कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर कितना आ रहा है माइनस वन। तो अब ये क्वेश्चन जो है थोड़ा अच्छे लेवल का है, तो ये एनडीए लेवल तक का जो है क्वेश्चन है, ये वाला जो जाएगा एनडीए लेवल में जाएगा। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए tan inverse one minus cos x तो इसको डायरेक्टली आप सॉल्व कर सकते हो, आप इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, परंतु यहाँ पर डायरेक्टली किया गया तो मैं भी डायरेक्टली वे में आपको बताऊंगा। देखिए टेन इनवर्स का one upon one plus x square होता है और उसको टी लेकर के आप इसको दो पार्ट में सॉल्व कर लोगे, फिर इसमें डिवीजन रूल लगेगा। ओके, देखिए ये तो हो ही रहा अपना सॉल्व, ठीक है ना। फिर इसमें डिवीज़न रूल लगेगा, देखिए लग जाएगा कितना इसका है वन माइनस कॉस एक्स, तो इसमें अपना होएगा एन एन एक्स की पावर एन माइनस वन लगा दिया यहाँ पर, फिर one plus cos x one minus cos x ये अलग अलग कर दिया, इसको सिंप्लीफाई इधर कर दिया, वन अपॉइंट टू है, इसको हमने जो है ये वाला जो पार्ट है इसको कैसे कर रहे हैं देखिए, ये वन माइनस कॉस एक्स है, वन प्लस कॉस एक्स है, तो हमने इसको रेशनलाइज कर लिया है, one minus cos x one minus cos x से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई और माइनस वन बाई टू, और नीचे ये डिवीज़न वाला पार्ट चल रहा है, चलने दो इसको। ये हो गया सॉल्व होकर के इतना वाला पार्ट, पहला वाला पार्ट ये आ चुका है, दूसरा वाला part one minus cos x का होल स्क्वायर अपॉन यहाँ पर कितना आ गया अपना one minus cos square x की पावर वन बाई टू, ठीक है। और ये वाला पार्ट इधर चल ही रहा है, फिर इधर वाला पार्ट इधर ही चल रहा है, ठीक है ना। और इसके बाद में आप इसको सिंप्लीफाई करो, one plus cos x upon two, one by two, one minus cos x square upon sine x है। हाँ, one minus cos square x को साइन स्क्वायर एक्स कर दिया, power minus one by two है, यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स था और मेरे ख्याल से अंडर रूट था क्या, नहीं था, तो ये मिसप्रिंट हुआ यहाँ पे, यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स ही आएगा। ओके, और ये सॉल्व होकर के two sine x upon one plus cos x का होल स्क्वायर आ चुका है। अब इसके बाद देखिए ये वन माइनस कॉस एक्स है और ये वन प्लस कॉस एक्स है। सबसे पहले टू टू जितने हैं उनको आप कैंसिल कर सकते हो, और ये देखिए टू साइन एक्स है ऊपर भी यहाँ पे। ओके, तो क्या बच गया देखिए यहाँ पे टू साइन स्क्वायर एक्स हो चुका है और वन प्लस कॉस एक्स से एक one plus cos x cancel हो जाएगा। ओके, ऊपर कितना बच चुका है टू साइन स्क्वायर एक्स, नीचे देखिए टू टू ज़ा फोर है। ओके, और फोर यहाँ पे one minus cos square x यानी कि कितना हो गया साइन स्क्वायर एक्स, तो साइन स्क्वायर एक्स से साइन स्क्वायर एक्स कैंसिल हो गया, केवल कितना आ गया वन बाई टू आ गया। तो ये एक तरीका तो ये है इसको करने का, ये बहुत बड़ा तरीका, आप इससे मत जाइए। अब मैं बोलूँगा दूसरा तरीका क्या है, इसको आप सिंप्लीफाई कर लो। ओके, आप इसको यदि सिंप्लीफाई करोगे तो बहुत ईजिली हो जाएगा। तो देखो one minus cos square x upon one plus cos square x कितना होता है, वन माइनस कॉस एक्स होता है two sine square x by two और वन प्लस कॉस एक्स होता है टू, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स बाई टू, और उसको सिंपल डिफरेंशिएशन तीन लाइन में आ चुका है कितना वन बाई टू। ओके, तो ये क्वेश्चन जो है ये एनडीए के लिए ऐसा क्वेश्चन मैं ज़रूर कहूँगा, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे जो गलत तरीके से करते हैं वो अपना टाइम ख़राब करते हैं। इसको आप सीधे तरीके से करो, जल्दी हो जाएगा। चलो अगला देखते हैं क्वेश्चन। अगला है tan inverse sec x plus tan x. तो कैसे करना है इसको देखिए, एक तो तरीका इसको आप वन अपॉन कॉस और साइन में तोड़ करके भी कर सकते हो। दूसरा तरीका है tan inverse sec x plus tan x, इसमें आपने डायरेक्टली सॉल्व कर दिया, इसके बाद ये हो गया। ओके, सेक एक्स कॉमन ले लिया, sec x plus tan x है, नीचे भी sec x two sec x common ले लोगे आप, तो आपके पास में क्या जाता है देखिए टू सेक स्क्वायर एक्स था तो अपने पास में बन गया sec x plus tan x, ये कैंसिल कर दीजिए और टू सेक एक्स से सेक एक्स कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ गया वन बाई टू।
ओके गाइस, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपके सामने, tan inverse a cos x minus b sine x. तो ऐसे क्वेश्चन आपने किए होंगे और कह रहा है जहाँ एक्स की वैल्यू जो है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में है and a upon b tan x is greater than minus one. तो हमें क्या बनाना पड़ेगा यहाँ पे, देखिए बी अगर मैं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे बी कॉस एक्स का डिवाइड कर दूँ तो क्या बन जाएगा, देखिए a cos x upon b cos x, तो ये बन गया अपने पास में a upon b minus b से बी कैंसिल हो गया टेन एक्स। तो ये देखिए a upon b minus tan x, तो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, tan inverse a minus tan inverse x minus y upon one plus x y, formula होता है tan inverse x minus tan inverse y. तो इसे मैं लिख सकता हूँ टेन इनवर्स एक्स की जगह कौन है, ए अपॉन बी है, और टेन इनवर्स वाई की जगह कौन है, टेन एक्स है। तो टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा और tan inverse a upon b minus x आ जाएगा। और इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो पहला तो कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, सेकंड पार्ट का कितना आ जाएगा माइनस वन। ओके चलिए अब देखिए सब्सटीट्यूशन वाले क्वेश्चन धीरे धीरे आने लग गए हैं। जैसे ये देखिए four x cube minus three x, तो प्लेन आपका C B S E basis का एक क्वेश्चन है, आपको दिख रहा है कि एक्स की वैल्यू क्या पुट कर दी जाए यहाँ पे, x equal to cos theta डाल दो आप तो four x cos cube theta minus three cos theta बन जाएगा। Sec inverse one upon cos three theta है कि कॉस सेक से सेक कैंसिल हो जाएगा, three cos inverse x that is equal to minus three upon one minus x square आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। ये अगला क्वेश्चन एनसीईआरटी मेरे ख्याल से एग्जाम्पल का क्वेश्चन है ये। Okay, x equal to a tan theta यहाँ पे पुट किया जाता है तो theta equal to tan inverse x upon a और सॉल्व कर देंगे tan inverse x upon a, फिर इसका डिफ्रेंशिएट कर देंगे tan inverse x upon a का वन अपॉन है ना वन प्लस एक्स स्क्वायर के फॉर्मूले से सॉल्व हो जाएगा। तो कितना आ रहा है आंसर सॉल्व करने पर, three a upon a square plus x square. तो ये भी कुछ खास नहीं है इस क्वेश्चन में, बहुत ही ईजी है। आप लोग अगर रेगुलर पढ़ाई कर रहे हो तो आपसे ये क्वेश्चन बन रहा होगा बड़े आराम से। ओके, जिनसे नहीं बन रहा मतलब उनके बेसिक्स बहुत ही खतरनाक वाले वीक हैं, तैयारी करो भाई। चलिए अगला देखिए, एक्स स्क्वायर की जगह क्या सब्सटीट्यूट कर दो, कॉस टू थीटा पुट कर दो, क्योंकि one plus cos two theta की स्ट्रक्चर बन जाएगी। तो x square equal to cos two theta put कर दिया, तो फाइनली जा करके देखिए यहाँ पे क्या हो गया, cos tan inverse cos theta. फिर इसमें आप क्या करो, इसमें आप वन का कॉस थीटा का डिवाइड कर दो, तो आपके पास one plus tan theta one minus tan theta, तो pi by four plus theta finally यहाँ पे आ चुका है, ठीक है ना। तो <clears throat> क्या हुआ ये, सबसे पहले यहाँ पे x square equal to cos two theta put किया। सिंपल है, काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे हमने पहले क्लासेस में आपको लगवाए हैं, तो मैं इसलिए बहुत ही स्पीड में बता रहा हूँ आपको। तो pi by four plus theta, तो pi by four plus one upon two cos inverse x square, उसका डिफ्रेंशिएट कर दो, तो वन अपॉन टू और minus one upon one minus x square का होल स्क्वायर इन एक्स स्क्वायर की एक्स की पावर फोर आ जाएगा, और एक्स स्क्वायर का कितना आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। टू से टू कैंसिल कर दीजिए, फाइनल आंसर ही आ जाएगा। ओके, तो ये बहुत ही आसान है, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आप इसको पूरा देखिए और इसको करिए। ओके, ये प्लेन सीबीएसई लेवल का ये क्वेश्चन है। अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, देखते हैं क्या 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 कह रहा है। Find d by d x of each of the function express in parametric form. तो पैरामीट्रिक फॉर्म के लिए क्या करना पड़ता है, d y by d t और d x by d t दोनों को सॉल्व करके आप इसको डिवाइड कर दीजिए, कुछ भी नया नहीं है इसमें, आराम से हो जाएगा ये। ओके, तो यस ये भी हो गया। सिंपल देख लीजिए कैसे कर दिया गया, d x by d t निकाल दिया पहले, फिर d y by d t निकाल दिया है, और d y by d x चाहिए तो आपने d y by d t में d by d x by d t का डिवाइड कर दिया। सिमिलरली ये भी देखिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, आपको डी डी है ना, आपको d x by d theta और d y by d theta निकालना है और दोनों को आपको क्या करना है, डिवाइड कर देना। बस सावधानी थोड़ी सी रखिएगा, जल्दबाजी में गलत मत करिएगा, ठीक है ना, क्योंकि क्वेश्चन लेंदी है, थोड़ा सा जाएगा, टाइम लेगा, आप लगाइए आराम से। देखिए तो फर्स्ट इंटू सेकंड का डिफरेंशिएशन, सेकंड इंटू फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करना है। ओके, फर्स्ट ये देखिए आराम से कर दिया डिफरेंशिएशन, ये भी सही है। फिर उसके बाद एक ही पर थीटा कॉमन ले लिया, एक पर थीटा कॉमन लेने के बाद सॉल्व कर दिया, आ गया। इसी तरीके से d y by d theta कर दिया तो इसका first into second, second into first, सब कुछ करते गए, डिवाइड कर दिया तो आंसर आ गया ई की पावर माइनस टू थीटा, ये आ गया है। अगला क्वेश्चन बहुत ईजी है, प्लेन सीबीएसई लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी दिख रहा है ये मेरे को। ओके, ऊपर वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक था। ओके <clears throat> तो ये भी अपन ने कर लिया है। चलिए अगला देखते हैं question, x equal to three cos theta minus two cos cube theta, क्या करना है भाई, एक्स दिया है, वाई दिया है, d y by d theta, d x by d theta करके डिवाइड कर दीजिए, कुछ भी ख़त्म खतरनाक नहीं है इस क्वेश्चन में, बहुत आराम से हो जाएगा, ठीक है ना। D x by d theta, d y by d theta दोनों को डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा। चलो नेक्स्ट देखो, x equal to two t upon one plus t square, y equal to two t upon one minus t square, तो <clears throat> d by d x sine x into d x by d t, ये कर दिया आपने। तो सबसे पहले आपको क्या निकालना है इसमें, आपको मेरे ख्याल से डी बाई डी एक्स निकालना पड़ेगा ना, d by d x ही निकालना पड़ेगा। ओके, तो देखिए क्योंकि आपके पास जो क्वेश्चन दिया गया है ये साइन एक्स के टर्म में दिया गया, तो एक तो तरीका है कि एक्स को आप निकालो तो साइन इनवर्स उधर ले आओ, बट आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। तो अब बेटर है क्या सीधे इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दो टी के रिस्पेक्ट में, तो d x by d t आपको खुद ही दे देगा। तो जैसे यहाँ पर आपने d x by d t निकाल दिया, ओके, तो ये d x by d t निकाल दिया। अब देखिए आपके पास एक्चुअली क्वेश्चन में कॉस एक्स आया हुआ है, क्या आया हुआ है, कॉस एक्स आया हुआ है। तो कॉस एक्स को गायब करना है, तो कॉस एक्स जानते हो under root one minus sine square x, तो ये रख करके आपने इसको पूरे को पूरे टी में बदल लिया। ये देखो one upon one plus two upon one plus t square, ये पूरा का पूरा किसमें कन्वर्ट हो गया, टी में, ठीक है ना। <clears throat> बाकी सिंपल सिंपल एकदम, बाकी आप करते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है।
देखिए sine x equal to two t upon one plus t square था तो d by d x sine x किया अपन ने। तो अब एक्चुअली टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो डी बाई डी एक्स इसको देना पड़ेगा, फिर d x by d t हो जाएगा d x by d t अपन ने कुल मिला के अलग कर लिया। अब सिमिलरली जो y था आपके पास में कितना था? Tan y equal to two t upon one minus t square था। तो d by D Y अब ये सेक स्क्वायर वाई आ गया है, y बदला sec square y equal to one plus tan square y होता है, फिर इसमें देखिए टेन वाई की फिर वैल्यू पुट कर दिया अपन ने। One minus t square into one plus tan square y तो जो है। तो देखिए ये वैल्यू पुट कर दिया अपन ने तो अपने पास क्या है, वैल्यू आ चुकी है ना, अपन को टेन टेन वाई की वैल्यू दी हुई है already two t upon one minus t square तो टू टी का इसका होल स्क्वायर कर दिया, ये सॉल्व कर दिया तो फाइनली हमारा आंसर कितना आ चुका है, वन आ चुका है। तो एक तो तरीका आपने देख लिया ये है, ठीक है ना, साइन एक्स टी की फॉर्म में था, टेन वाई टी की फॉर्म में था, ये आपने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया है, ठीक है ना। D Y by D x आपने किसकी फॉर्म में निकाल दिया, D Y by D x आपने निकाल दिया है टी की फॉर्म में, ओके, पैरामीट्रिक फ़ंक्शन था, डिफ्रेंशिएट करके आपने टी की फॉर्म में आपने इसको निकाल दिया है। एक तरीका इसका और हो सकता है जो मेरे मन में आ रहा है, वो तरीका क्या हो सकता है देखिए, हालाँकि ये y है, आ, आप देखिए यहाँ पे ये टेन वाई है, आपको d y by d x बनाना है, ये टेन वाई है और आपको d y by d x चाहिए, तो मतलब y और x को आपको मिलाना है कुछ, ठीक है। नहीं नहीं कोई यहाँ पे वो चीज़ नहीं लग रही है एक्चुअली, अगर साइन एक्स और कॉस एक्स होता तो लग जाता, बट यहाँ पे ऐसी कोई चीज़ अपन को लगती नहीं दिखाई दे रही है, हम्म, तो वो चीज़ जो मैं सोच रहा हूँ वो चीज़ यहाँ पे नहीं हो पाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, x equal to one plus log t upon t square three plus log two log t upon t है, क्या करना पड़ेगा, वही तरीका है, d x by d t कर दो, ओके, और साथ में d y by d t कर दो, ये d x by d t कर दिया, बड़ा सा आंसर आ गया इसका, और फिर d y by d t कर दिया आपने, इसमें भी मेहनत करनी पड़ेगी आपको, d y by d t कर दिया और आपने डिवाइड कर दिया, तो d y by d t और d x by d t solve करके ये आंसर आ गया है, ठीक है। सो, ठीक है बच्चों, आज की क्लास को यहीं पर हम एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास में जो है हम इसके आगे लेक्चर यहीं से कंटिन्यू करेंगे। सो, आप लोग इस लेक्चर को देखिए और इसके जो क्वेश्चंस मैंने आपको करने को दिए हैं उनको आप नेक्स्ट क्लास तक में पूरा करके लाइए। Thank you so much.